उत्तम श्लोक दर्शनम। सुदामा की पत्नी ने, मैं आपको कोई सुदामा चरित्र नहीं सुना रहा हूं, मैं एक बात का एक निवेदन कर रहा हूं। तो सुदामा की पत्नी ने कहा कि उत्तम श्लोक का दर्शन कर लेना यह जीवन का आनंद है, यह जीवन की अमीरी है। तो अब उत्तम श्लोक किसे कहते हैं? भगवान का एक नाम है उत्तम श्लोक। उत्तम श्लोक का मतलब है महात्मा जिस परमात्मा के जय जयकार लगाते हैं, महात्मा जिस परमात्मा के गुणानुवादों का वर्णन करते हैं, संतों ने भगवान के गुणों का वर्णन किया तब परमात्मा का नाम उत्तम श्लोक हुआ है, तब नाम उत्तम श्लोक हुआ है। संत जिसकी बड़ाई करते हैं, महापुरुष जिसकी प्रशंसा, ये साधु सबकी बड़ाई नहीं करता। हाँ, आप ये मत सोचना कि सबकी चाहे जैसे बड़ाई करते, कभी नहीं करता वो। और महात्मा जिसकी बड़ाई करे, महात्मा जिसके गुणों का व्याख्यान करे, वही अपने आप में क्या होता है? वह अपने आप में होता उत्तम श्लोक। तो भगवान का एक नाम उत्तम श्लोक है। हनुमंत लाल जी जिस कैप्टन की बात मानते हैं, इतने फायदे में रहे। आप भी ऐसा जीवन जिएंगे, महापुरुष लोग आपकी बड़ाई करेंगे, प्रशंसा करेंगे। ये तब होगा जब हम किसी के अनुशासन में जीवन जीना शुरू कर दें। हमें पता होना चाहिए कि हमारे सिर के ऊपर कोई है, ऐसा नहीं कि परम स्वतंत्र न सिर पर कोई। हमें ये लगे कि हमारे ऊपर कोई शासन करने वाला है। माँ बाबूजी भले ही 80 साल के 90 साल के हो गए हैं और आप बहुत बड़े फैक्ट्री के मालिक हैं, सच बात यह है कि उस अवस्था में भी माँ बाबूजी का भय होना चाहिए। ये बच्चे उटपटांग काम क्यों कर देते हैं? उन्हें माता पिता का भय नहीं होता, डर नहीं होता, उन्हें समाज का भय नहीं होता, उन्हें जाति का भय नहीं होता, इसलिए उटपटांग काम कर देते हैं। तो क्या सुंदर बात कही गई है कि आप अपने ऊपर किसी कैप्टन को, भारत की टीम हार जाएगी यदि कैप्टन का रेस्पेक्ट नहीं होगा तो, कैप्टन की बात नहीं मानी जाएगी तो वो परिवार भी किसी काम के नहीं रहेंगे। जिस घर में मुखिया की बात ना मानी जाए, जिस घर में मुखिया ही नहीं है वो घर चलेंगे कैसे? तो घर में मुखिया हो, हम और आप सब जो भी हैं, हमें और आप सबको चाहिए कि हमारे ऊपर कोई शासन करने वाला है, हमारे ऊपर हमारा धर्म है, हमारे ऊपर हमारे गुरु हैं, हमारे ऊपर हमारे माई बाप हैं, हमारे ऊपर हमारे अग्रज हैं, और हम उनके बर्दहस्त बद्ध कृपा के नीचे हम जी रहे हैं। व्यक्ति को भय तो होना ही चाहिए। आदमी निडर हो जाएगा, भय नहीं करेगा समाज से, तो निश्चित रूप से उसमें आसुरीय प्रवृत्ति जागृत हो जाएगी, वह असुर बन जाएगा। असुर किसे कहते हैं?
असुर किसे कहते हैं? जिनके पास किसी का भय ही नहीं है। वहां तो सगरे राजा हैं, वहां सब राजा हैं, वो किसी का भय ही नहीं मानते, वो किसी का आदर ही नहीं करते, वो किसी का मान ही नहीं करते। इसलिए इतना युद्ध हुआ और असुर उस सब में पराजित हो गए हैं, पराजित हो गए असुर। और जिस दिन असुर पराजित हुए और उस खुशी में हम एक उत्सव मनाते हैं, उत्सव मनाते हैं। और जब इन असुरों को पराजित किया गया था उस समय सबसे ज्यादा प्रसन्नता किसी को हुई थी, वो भगवान सूर्य नारायण थे। मकर संक्रांति का उत्सव उसी प्रसन्नता में तो मनाया जाता है, उसी खुशी में मनाया जाता है। जिस दिन हमारे अपराध हमसे पराजित हो जाएं उसी दिन मकर संक्रांति समझ लीजिएगा, उसी दिन जीवन का सूर्य उत्तरायण का समझ लीजिएगा। जिस समय हम जाग जाएं, जिस समय हम कुछ कर बैठे अच्छा बढ़िया से बढ़िया, उसी दिन सूर्य मीन्स हमारा ज्ञान उत्तरायण का। हाँ, उत्तरायण का अर्थ होता है जागृत अवस्था, जगा हुआ। उत्तरायण, रामायण में भी उत्तरकांड, जिसको अपने जीवन का आंसर मिल गया है, अपने जीवन का उत्तर मिल गया है, वही तो उत्तरकांड है, वही तो उत्तरायण है, सूर्य प्रकाश। और जब ज्ञान की उपलब्धि होती है तब जीवन का उत्तर मिलता है, और जिस दिन जिंदगी का उत्तर मिल जाए उस दिन मकर संक्रांति होती है। 14 जनवरी वाली मकर संक्रांति होती है।